आपके पास अगर रेशन कार्ड है तो आपके लिए एक हवर जाना बहुत ही महत्तपुन ने जरूर है क्योंकि आने वाले समय में 12 राज्यों में हो जाएगा रेशन कार्ड जी हाँ दूस्तों आपके पास जो पूराना रेशन कार्ड इसके बदले सरकार आपको देगा नया एक राष्ट एक रेशन कार्ड आप इसका मतलब है पूराना रेशन कार्ड से आप उनली एक ही स्टेट का रेशन ले सकते अभी जो आपका नया रेशन कार्ड मिलेगा तो आप जाके अपना रेशन कार्ड बिना बदली किये अपना रेशन उठा सकते आपका अगर किसी कार तो इसका नाम है एक राष्ट एक रेशन कार्ड तो ये आने वाला 15 जानुवारी से लाग हो जागा 12 रज्ज के लिए और 2020 जून से 20 रज्ज में लाग हो जागा कुल तो दोस्तो इसमें पोटविल्टी का कोई जंजट नहीं है, कोई कागजी कारबई आपको दूसरे स्टेट में जाने की बाद नहीं करना पड़ेगा, आप एक बाद नया रेशन कार्ड ले लिजिए सरकार से तो आपको और कोई दिक्कत का सामना करना नहीं पड़ेगा दोस्तों इसमें सरकार ने लिखे कम से कम 79 करोड लोग के पाद रेशन काड़ है और 12 राज्यों में ये रेशन काड़ बदली करने से 35 करोड लोगों को ये सीधा-सीधा मिलेगा जून 2020 में कुल 20 राज्यों में इसको और लागो कर दिया जाएगा तो इसमें कौन-कौन सा राज्य है तो ओभी में आपको एक बर बता देता हूँ दोस्तों पहले तो है अंद्रो प्रदेश, तेलंगाना, गुजराद, महाराष्ट, हारियाना, राजस्तान, करनाटक, केरल, गुआ, मधर प्रदेश, त्रिपुरा और ज्ञारकण ये बारा राज्यों के लिए ये बारा राज्यों का यहां पर लिष्ट दिया ये बारा राज्यों में पहले ये लागू कर दिया जाएगा जनवरी पंदरा तारीक से और आने वाला समय में जून बीस तक जून बीस तक आपको ये और बीस राज्यों में चालू कर दिया इसका बहुती फाद आप मिलेगा पहले तो क्या था दोस्तो पहले एक राज्य का रेशन काड लेकि दूसरे राज्य में आप नहीं रेशन ले सकते हैं उसको ट्रांसपर का बहुती जंजट रहता तो आभी आपको उस दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा जब देश एक ह तो रेशन काड अलग अलग क्यों हो दोस्तो सरकार का यह कहना है तो इस को इस दिक्कत का दूर करने के लिए इस दिक्कत को दूर करने के लिए सरकार ने लाया वन रेशन काड वन नैशन जी हम दोस्तो तो इसका अभी सीधा सीधे लाप आपको मिलेगा आप अगर हमारे च किसे कुछ चाहे तो वीडियो शेयर कर सकते हैं नहीं तो एक लाइक देना हम बन पूले फ्रेंड